परिचय बच्चों, क्या कुश की तरह ही आपको भी समय देखना नहीं आता? तो चलिए, आज हम इस अध्याय में समय के ही बारे में विस्तार से जानेंगे. आओ सीखें. समय बताने के लिए घड़ी का उप्योग करना, सब्ता के दिनों के नाम बताना, एक वर्ष के महीनों के नाम बताना, प्रत्येक महीने में दिनों की कुल संख्या को पहचानना, घड़ी. इस घड़ी की ओर देखें. घड़ी का दिखने वाला हिस्सा उसका चेहरा यानी फेस कहलाता है. इसमें एक डाइल होता है. डाइल में बारा समान भाग होते हैं. ये भाग संख्या एक से बारा तक होते हैं. घड़ी के दो हाथ होते हैं. बड़ा हाथ मिनट वाला हाथ कहला ये समय को मिनट में बताता है। चोटा हाथ घंटे वाला हाथ कहलाता है और ये समय को घंटे में बताता है। पर मिनट तथा घंटे के हाथों की स्थितियों पर वार करें। मिनट वाला हाथ बारा की तरफ और घंटे वाला हाथ आठ की ओर इशारा कर रहा है। इसका मतलब है कि आठ बज रहे हैं। अब दूसरी घड़ी को देखें। इसका मिनट वाला हाथ बारा की तरफ और घंटे वाला हाथ चार की तरफ इशारा कर रहा है। इसका मतलब है कि चार बज रहे हैं। क्रिया कलाप यहां एक क्रिया कलाप दिया हुआ है जो कि आपको समय की अच्छी प्रकार से पहचान करने में सहयता करेगा। समय को जानने के लिए घड़ीयों के ऊपर अपने माउस को ले जाएं। समय को दिनों, सपताहों, महिनों तथा वर्षों में भी मापा जा सकता है. एक सपताह में साथ दिन होते हैं. ये इस प्रकार हैं. रविवार, सूमवार, मंगलवार, बुधवार, ब्रस्पतिवार, शुकरवार तथा शनिवार. एक महिने में चार सफताहँ होते हैं एकवर्श में बारा महिने होते हैं ये इस परकार हैं जन्वरी, फर्वरी, मार्च, अप्रेल, माई, जून, जुलाई, अगस्थ, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर इन में से साथ महिनों में से प्रतेक में 31 दिन होते हैं. ये महिने इस प्रकार हैं. जन्वरी, मार्च, मई, जुलाई, अगस्थ, अक्टूबर और दिसंबर चार महिनों में प्रतेक में 30 दिन होते हैं. ये इस प्रकार हैं. अप्रेल, जून, सितंबर और नवंबर फरवरी एक मात्र ऐसा महिना है जिसमें 28 या 29 दिन होते हैं रित्वें एक वर्ष में चार रित्वें होती हैं ये शीत, बसंत, ग्रीश्म, शरद यानि पतिजड होती हैं शीत रित्वें हम स्वयम को गरम बनाए रखने के लिए उनी कपड़े पहनते हैं बसंत रितू में फूल खिलते हैं ग्रीश्म रितू गरम होती है शरद रितू में पेड अपने पत्ते गिरा देते हैं घटनाओं की अवधी विभिन्न घटनाओं के पूरा होने में अलग-अलग समय लगता है सौ मीटर की दोड़ दस सकिंड से भी कम समय में पूरी हो जाती है एक फुटबॉल मैच समाप्थ होने में दो घंटे का समय लगता है एक क्रिकिट मैच समाप्थ होने में पूरा दिन लग जाता है आओ खिलें दिनों की सही संख्याओं को उठा कर उनके महीनों के सामने रखें हमने क्या चर्चा की एक घड़ी के तीन हाथ होते हैं सकिंड वाला हाथ, मिनट वाला हाथ और घंटे वाला हाथ एक वर्ष में बारा महीने होते हैं एक महिने में चार से पांच सब्तह होते हैं. एक सब्तह में साथ दिन होते हैं.